मारेंगे, मर जाएंगे, पर मंदिर वहीं बनाएंगे। सब टूटेगा, ढांचा टूटेगा और मंदिर बनेगा, मेरे जीवन काल में बनेगा। उन्होंने कहा पुत्र तुम्हारे रास्ते में बहुत कंटकाकीर्ण तुम्हारा मार्ग होगा, पर हर समय हनुमान तुम्हारी सुरक्षा। मैं भी उसी में घायल हो गया था, मेरी सत्रह हड्डियां टूटी थी, मैं बाईस दिन कोमा में रहा। ढांचा तोड़े बगैर मंदिर बन नहीं सकता है। मैं वहां यह कहकर भावुक हो गया, रोने लगा, जोर जोर से बोल गया। दर्शन करने गए अंदर तो भाव मेरा बदल गया। रामलला को ताले में देखा था दो साल पहले, अब ताला खुला है तब देख रहा हूँ। हम राम की कसम खा रहे हैं कि हम राम मंदिर बनाएंगे।
हम अयोध्या भ्रमण पर निकले हैं और आपको अयोध्या की हर वो चीज़ दिखा रहे हैं, हर वो विकास दिखा रहे हैं जहां पर राम बसते हैं। यहाँ पे कहा जाता है कि अयोध्या नगरी राम की नगरी है, दशरथ की नगरी है। यहाँ राम हर जगह बसे हुए हैं, कड़कड़ में बसे हुए हैं, हर घर में बसे हुए हैं। सरयू के किनारे पर हम बैठे हुए हैं अयोध्या में और यहाँ पर बात करी जाए तो काफ़ी संघर्षों की कहानियाँ हैं। बात करें उन्नीस सौ बयानवे से पहले की अगर बात करी जाए, 500 साल पुरानी यहाँ का, यहाँ की कहानी है, अयोध्या की कहानी है, पीढ़ियों का संघर्ष है। ये अयोध्या नगरी है, राम की नगरी है, जहाँ पर सिर्फ तप, तपस्या और बलिदान कहा जाता है कि सबसे ज्यादा इस नगरी ने दिया है। आज हम यहाँ पर सरयू किनारे बैठे हुए हैं उन्नीस सौ बयानवे के उन कार सेवकों के साथ जिन्होंने वो संघर्ष देखा और आज राम जन्मभूमि पर राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। 22 जनवरी 2024 को राम जन्मभूमि पर राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। उसका जो संघर्ष है, उस संघर्ष को बताने के लिए हमारे साथ यहाँ पर लोग मौजूद हैं, वो कार सेवक मौजूद हैं जिन्होंने गोलियां खाई हैं, जिन्होंने संघर्ष किया है, अपना रक्त दिया है इस अयोध्या, इस अयोध्या को यहाँ के संघर्ष के लिए। उन्हीं से जानते हैं, उन्हीं की जुबानी में कि क्या था वो मंजर जब उन्होंने संघर्ष शुरू किया। हमारे साथ संतोष दुबे जी मौजूद हैं और रविशंकर पांडे जी मौजूद हैं और भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन संतोष दुबे जी से जानते हैं जिन्होंने गोलियां खाई थी उस कार सेवा के दौरान जब वो बाबरी विध्वंस हुआ था, उन्हीं से जानेंगे उन्हीं की जुबानी। बहुत बहुत स्वागत है आपका Aaj Ki Khabar में। संतोष जी, बात करें, बहुत संघर्ष किया है राम जन्मभूमि पर राम मंदिर बनने के लिए और आज वो दिन है जब राम मंदिर निर्माण पूरा हो रहा है और 22 जनवरी 2024 को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा भी हो जाएगी।
जी जी जी।
क्या मंजर था, क्या संघर्ष रहा, जरा बताएं।
देखिए, चौरासी में पहली बार धर्म सभा हुई थी यहाँ, संकल्प सभा। तो लोगों के बुलाने पर, परमहंस जी को हम लोग चाचा जी कहते थे, तो उनके बुलाने पर हम भी आए थे सरयू तट पर, यहीं जहाँ अब रेलवे ब्रिज बन गया है, यहीं कार्यक्रम था। तो सरयू जी में प्रवेश करके और हाथ में सरयू जल लेकर सौगंध राम की खाते हैं, मंदिर वहीं बनाएंगे, नारा वहीं से निकला है।
जी।
और मारेंगे, मर जाएंगे, पर मंदिर वहीं बनाएंगे, सब वो नारे लगाए गए। संकल्प लिया गया कि हम राम की कसम खा रहे हैं कि हम राम मंदिर बनाएंगे। तो अब वहाँ संकल्प लेने के बाद आचमन करके और संकल्प ले लिया, तो और लोगों की तो मैं नहीं जानता था, मैं संस्कारी परिवार में जन्मा था। तो मैं घर आया तो मैंने अपने पिताजी को ये सारी बातें बताई, तो पिताजी भी इस आंदोलन से जुड़े रहे, उनचास की घटना में वो रहे। तो उन्होंने कहा कि संकल्प ले लिया है तो पूर्ण करना, वचन असिद्ध न होने पावे, वचन को सिद्ध करना। वैसे तो तुमने गलती की, पर अब किया है तो उसको पूर्ण करना। फिर
अयोध्या में बैठे हुए हैं, रामायण की चौपाई है, रघुकुल रीत सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन न जाए।
हाँ, ये बात उन्होंने हमको सुनाई।
जी।
उन्होंने कहा भी कि जैसे रघुकुल की रीति है वैसे भृगुवंश की भी रीति है कि जो कह दिया वो हो कर रहे, इसके लिए जो भी करना पड़े वो करना। ठीक है, पर बात आई गई हो गई। मन में था, संकल्प था, आए रामलला के दर्शन किए तो ताला, उस समय ताला लगा हुआ था। तो मैंने प्रभु से कहा कि प्रभु हमारे जीवन में अब खुशियाँ तभी आएंगी जब आपके जीवन में भी होंगी। आप ताले में हैं और हम बाहर से दर्शन कर रहे हैं। मैं आपको मुंह दिखाने अब तभी आऊँगा जब आप भव्यतम मंदिर में होंगे। अब ये बात कहकर मैं चला आया। फिर छियानवे छियासी में दो साल बाद हमारे मौसेरे भाई थे श्री उमेश चंद्र पांडे जी, वो अधिवक्ता थे। उन्होंने एक याचिका दाखिल की कि ये ताला किसके आदेश से बंद है। खोला जाने लगा पूरा मामले की, जब परत दर परत खुली तो कोई आदेश नहीं था, तो जिला न्यायाधीश ने आदेश कर दिया कि ये किसी का आदेश नहीं था, इसलिए ताले को तोड़ा जाए, हटाया जाए। छियासी में जब ताला तोड़ दिया गया तो सायंकाल उमेश भैया मेरे घर आए, तो उन्होंने कहा कि ये लड्डू दिया, लड्डू खाओ। मैंने लड्डू खाया तो उन्होंने कहा कि ये लड्डू बड़ा महंगा है बच्चू। तो वह हमारे अवधी भाषा में बोलते बोले लड्डू बहुत महंग है बच्चू, खाए तो लियो लेकिन याद रखो इका करे पड़ी पूरा। हमने बताई क्या कीमत है? बोले हमने तो ताला खुलवाया राम जन्मभूमि का, अब तुम बाबरी ढांचे को जब ढाहोगे तभी राम मंदिर बन पाएगा। संकल्प बड़ा है। दो साल पहले से मन में ये बीज डाल दिया गया था, बीजारोपण हो रहा था, अब वो बड़ा होने का समय आ गया। फिर मैं रात भर मैं सोया नहीं, बड़े भाई को वचन दिया जिसकी गोद में खेला था, उसके पूर्व सरजू मैया से कहकर आया था, फिर रामलला के सामने गया था। मैं दूसरे दिन मैंने कहा पूरे देश में उल्लास है, चलो हम भी दर्शन करने चलते हैं, देखेंगे। आए दर्शन करने तो यहाँ लाखों की भीड़ थी, पूरे देश भर से लोग आए थे, तो मैं दर्शन नहीं कर पाया।
सायंकाल में सरयू तट पर यहीं आगे सहस्त्र धारा एक स्थान है हमारी अयोध्या में, प्रचलित है कि वहाँ आप कोई बात सोच लें होती है। तो मैं आगे वहीं बैठा था अशोक वृक्ष के नीचे। अभी तो अशोक के पेड़ बहुत बड़े बड़े हो गए हैं, तब छोटे थे। तो मैं बैठा था तखत पर, सोच रहा था कैसे तोड़ेंगे। संकल्प तो ले लिया, बात तो हो गई, कह दिया, पर पूर्ण कैसे होगा? दो साल पहले ऐसा हुआ, अब इस साल ये हो गया, अब क्या करें? तभी एक बड़े संत आए, पीछे से उन्होंने मेरा सिर ठोका, मैंने पलट कर देखा तो बड़े सुंदर, बड़े दिव्य, बड़ी बड़ी जटाओं वाले व्यक्ति, ऐसे लगता था कोई तीस बत्तीस वर्ष के रहे होंगे। एक वस्त्र वही एक पहने थे, वही ओढ़े हुए थे, रुद्राक्ष की माला और बिल्कुल वो बिंदु जो चंदन होता है वो। मैं उनको देखकर चौंक गया, फिर मैं उनके चरणों में लेट गया, दंड प्रणाम किया। इसके पहले मैंने कभी किसी को दंड प्रणाम किया नहीं था, पर अकस्मात संस्कार बस भगवान की कृपा या उनका आकर्षण या उनका व्यक्तित्व, जो जो भी कहा जाए, तो उन्होंने कहा कि क्या सोच रहे हो कि बाबरी मस्जिद कैसे ढाओगे? ये बात मेरे मन में और बैठ गई। राम मंदिर कैसे बनाओगे, ये कोई बच्चों का खेल थोड़ी है। जिसने कहा वो कह दिया, तुमने हाँ कर दिया। हमने कहा महाराज जी कर तो लिया। बोले पहले रामलला के दर्शन करो, कल सुबह नौ बजे पहुंचो, हम भी आ जाएंगे। आज तो भीड़ में दर्शन कर नहीं पाए, कल आओ दर्शन कराएंगे, फिर आपको आगे की योजना बताएंगे। पहले रामलला को तो देखा किस हाल में है। तो मैं सुबह, रात भर मुझे फिर नींद नहीं आई, मैं सुबह वहाँ पहुँच गया। चूँकि बचपना था, ज्ञान नहीं था, अनुभव नहीं था, अब तो अपने अंदाज से काम करना था, तो मैं पहुँच गया वहाँ। महाराज जी मिले मुझे घाट पर, वहाँ राम जन्मभूमि के पास। थोड़ी प्रतीक्षा के बाद वो आए। उनका आभा मंडल ऐसा था कि उनको देखकर हर कोई प्रणाम कर लेता था। मैंने वहाँ दंड प्रणाम किया और उन्होंने कहा चलो। वो आगे चले, मैं पीछे। कोई ना तो पुलिस अधिकारी ने उनको रोका, ना हमको टोका, ना पब्लिक के लोग उनको शीश झुका लेते थे। कौन थे भगवान जाने। मेरे प्रति उनके मन में क्या भाव था। यक्ष, नाग, गंधर्व, किन्नर, देव, दानव, मानव, स्वयं हनुमान जी, देवर्षि नारद जी कौन थे वो जाने, मैं नहीं जानता। दर्शन करने गए अंदर तो भाव मेरा बदल गया। रामलला को ताले में देखा था दो साल पहले, अब ताला खुला है तब देख रहा हूँ। ये भी देखा कि उन महाराज जी को पुजारी साष्टांग प्रणाम कर रहे हैं, तो मुझे लगा कि ये संत एक तो अंतर्ज्ञानी है और इतना सम्मान इनका। तो फिर मैं खो गया रामलला के सामने और मैंने संकल्प लिया कि प्रभु अब तो फिर आ गया दोबारा, अब नहीं आऊँगा, अब ढांचा तोड़ने ही आऊँगा।
ढांचा तोड़े बगैर मंदिर बन नहीं सकता है। मैं वहाँ यह कहकर भावुक हो गया, रोने लगा, जोर जोर से बोल गया। तो एक डिप्टी एसपी थे, दौड़े, ए लड़के क्या बोल रहा है? तो महाराज जी ने कहा नहीं कोई नहीं बोलेगा। डपट कर बोले, सब शांत हो गए। उन्होंने मेरे पीठ पर हाथ रखा और कहा चलो बच्चे, बात कर ली रामलला से। जी महाराज जी, मेरे आँख से आंसू बह रहे थे, तो उन दिनों मैं पैंट शर्ट पहनता तो जेब से रुमाल निकाली, पूछा तो महाराज जी ने कहा बहने दो बहने दो बहने दो, चलो। चल पड़े, बाहर आए, उन्होंने कहा सायंकाल मिलना। तो मैं घर नहीं गया, फिर आके यहीं बैठ गया। मुझे लगा यहीं मिलेंगे, कोई अता पता नहीं था उन दिनों, कोई मोबाइल वोबाइल जैसी चीज़ न थी। आके घाट पर यहीं बैठ गए, सायंकाल वो फिर आए, दंड प्रणाम। फिर हमने कहा कि महाराज जी कैसे क्या करें? बोले दो ढाई सौ चार सौ लोगों की टीम बनाओ युवाओं की, उनमें जुनून जगाओ, जोश पैदा करो, बाकी मैं हूँ। तो मैंने कहा सरकार मेरे पास पैसे नहीं है। तो उन्होंने पहली बार मुझे आ, मुझे याद है कि दो हज़ार रुपये शायद दिए थे। पीछे हाथ ले गए और कहा ये दो हज़ार, शायद बोले ऐसे ही दो हज़ार करेंसी नोट था, जब भी हमें वो देते दो हज़ार, चार हज़ार, दस हज़ार बोल देते, कोई गिनना भी नहीं था। तो मुझे लगा कि अब काम हो जाएगा। मेरे पास स्कूटर थी उन दिनों, वो एसडी मोटरसाइकिल थी। फिर उसके बाद उसको उसी से हम दौड़ भाग करके लोगों को जोड़ने लगे। ढाई तीन सौ लोगों की संख्या जुटी। इसी बीच शहाबुद्दीन था, एक सांसद था, उसने घोषणा की थी हम राम जन्मभूमि पे आ, जो बा, वो बाबरी मस्जिद शब्द बोला था कि मैं वहाँ नमाज पढ़ूंगा। इधर भाजपा वाले काहे को चूकते, विनय कटियार ने अपना तीर दाग दिया, हम हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, करना किसी कुछ नहीं था, चौंचलेबाजी थी, राजनीति थी।
राजनीति।
पर हम लोग वो पचास साठ लोग इकट्ठा हुए और वो फार्ब्स इंटर कॉलेज शहर में, वहाँ से उसको निकलना था। हम चौराहे पर हम लोगों ने काला झंडा लेके उसका विरोध किया। उसको यानी रोका, पुलिस ने हमको पकड़ लिया, ले जाके मनकापुर जंगल में छोड़ दिया। अब पैदल हम लोग इतनी दूर आए, पर कोई बात नहीं, जोश बढ़ गया, घटा नहीं। उसके बाद मैं संघ में जुड़ा, लेकिन संघ में भी आरएसएस में मुझे लगा यहाँ कोई काम होने वाला नहीं है, ये तो खाली एक बात है कि भाजपा लाओ तब देश बचाओ, बाद में मंदिर बनाओ। तो मुझे लगा ये सब खेल अच्छा नहीं है, आगे।
राजनीति से होकर गुजरना पड़ेगा तब भगवान आएंगे।
हाँ, उनका ये आशय था। हाँ, तो हिंदू राष्ट्र बनाओ, ये करो वो करो, पर वो मेरे मन में केवल गैंती सब्बल बाबरी ढांचा, गैंती सब्बल बाबरी ढांचा दिखता था। और परमहंस जी का वो भाषण कि जो चीज़ें तलवारों से जाती हैं वापस भी तलवारों से आया करती हैं। तो मैंने टीम बनाना शुरू किया तो भाई साहब मिल गए उसी समय, रविशंकर पांडे जी, भीष्म पितामह त्रिपाठी जी, वीरेंद्र सिंह और बहुत सारे काफ़ी लोग मिले। फिर मैंने शिवसेना ज्वाइन करी। मुझे लगा कि हमारे विचारों का यह दल है, तो मैं बाला साहब से मिलने गया, उनसे मिला।
वो मेरे जुनून से बड़े प्रभावित हुए। उन्होंने मुझे पूर्वी उत्तर प्रदेश का शिवसेना का प्रमुख बना दिया।
क्या उम्र रही होगी उस दौरान?
वो उस समय तो मैं इक्कीस बाईस साल का, तेईस साल का हो गया था। अच्छा, इसके इसलिए भी ये घटना चक्र मन में आ रहा था कि मैं इंटर की परीक्षा दे रहा था, तो उस समय आईपी सिंह गुरुजी थे। आ, मैंने पढ़ाई करी नहीं थी तो पूरा साल तो मैं बाबरी मस्जिद मन में गिरा रहा था। तो परीक्षा देने गया तो उन्होंने कहा क्यों रे लोफर, कुछ आ नहीं रहा है, साल भर घूमे हो तो पढ़े पढ़े तो हो नहीं, अच्छा क्या सोच रहे हो? तो मैंने उनको बताया, मैंने कहा गुरुजी मैं कई बार जब उन्होंने प्रेस किया तो मैंने बताया कि गुरुजी मैं सोच रहा हूँ बाबरी मस्जिद कैसे गिराऊंगा। ये छियासी में था ये मामला। तो वो पीछे चले गए चार पाँच फीट और उन्होंने एक त्रिपाठी जी, वो अशोक पांडे जी थे, उनको बुलाया और कहा यार इसको पास करा दिया जाए किसी तरह, नहीं पाप के भागीदार हम बनेंगे। मुझे अलग कमरे में रख के वो
नकल कराई गई।
वो, वो मैं नहीं कह सकता। तो मैं हाई वो जब इंटर पास हुआ, परीक्षा फल देखने गया तो मैं तो अपनी हैसियत जानता था, तो मैं थर्ड डिवीज़न देखता था, थर्ड डिवीज़न में मेरा नाम नहीं, सेकंड डिवीज़न में मेरा नाम नहीं, तो मुझे लगा मामला सब गड़बड़ हो गया, मैं फेल हो गया, फर्स्ट डिवीज़न की हैसियत न थी। तो एक यादव गुरुजी थे, उन्होंने देखा, कहा क्या है तेरा? तो हमने उनको अपना डरते हुए प्रवेश पत्र पकड़ाया, उन्होंने फर्स्ट डिवीज़न से देखना शुरू किया, करे ये तो पास हो तुम। अरे तो मैंने कहा गुरुजी मेरा <laughs> नहीं हो सकता है, एक बार और देख लें। पर उन्होंने कहा नहीं नहीं पास हो। तो जब मार्कशीट मिली तो मुझे लगा कि जिन राम की कृपा से मुझे ये नंबर मिले हैं, अब ये नंबर मुझे बढ़ाने हैं। एक वो घटना थी। तो अब इस काम में मैं लग गया, मेरे रात दिन सोने में, जागने में, खाने में, पीने में, अब थाली भोजन की है लेकिन ढांचा ढाया जा रहा है, वो जुनून सा सर एक ही चीज़ चलती थी।
दिमाग में वो चल रहा है।
शिवसेना में शामिल होने के बाद फिर हमने एक नई स्कूटर खरीदी और पूरे पूर्वी उत्तर प्रदेश में, उस समय तो ये रविशंकर भैया हमारे साथ थे, सत्तासी अट्ठासी नवासी नब्बे तक का वो, तो फिर पूरे पूर्वांचल में हमने करीब करीब आ, कई हजार की संख्या में शिवसेना के कार्यकर्ता बनाए। लेकिन बात बनी नहीं, तीस अक्टूबर से पहले बाला साहब ने एक पत्राचार किया, वो पत्रवाहक आए, सुधीर कुछ करके नाम था उनका, वो एमएलए थे। तो वो बाला साहब का पत्र कोई किसी शिवसैनिक के पास आ जाए तो उसके लिए वो धन्यता थी, जीवन धन्यता थी। तो मेरे पास वो पत्र आया, मैंने पढ़ा, तो उसमें लिखा था कि उत्तर प्रदेश में कर्फ्यू लग लग जाएगा, आडवाणी गिरफ्तार होंगे। ये शायद बीस तारीख का था, मुझे लगता है अक्टूबर बीस था, नब्बे का।
आपको यहाँ से मोरेश्वर सावे सांसद और सतीश प्रधान सांसद के नेतृत्व में एक शिवसेना का नौ दस हज़ार लोगों का जत्था जाएगा, तीस अक्टूबर को अयोध्या पहुंचाना है। वो उन्होंने वो जगह बताई थी, तो रामगंज रेलवे स्टेशन है सुल्तानपुर, हाँ, तो वहाँ हमने उनको रिसीव किया उन लोगों को। और जंगलों से गन्ने गलियों के उस समय उनतीस तारीख तक उन लोगों को खेत मेड़ होते हुए इतनी संख्या में उस समय जब उत्तर प्रदेश में कर्फ्यू लगा दिया गया था, मुझे लगता है इक्कीस बाईस तारीख को ही कर्फ्यू लगा दिया गया था, तो खेतों खलिहानों के माध्यम से गांव गिराव में लोगों से हिंदू आबादी से ही लेकर उनको आना था। किसी तरह हम उनको अयोध्या उनतीस अक्टूबर की रात्रि में इस टाइम लोग आ गए थे। यहाँ भोजन पानी की सब व्यवस्था थी। रात्रि में आ, शहर के लोगों को भी जोड़ रखा गया था। विनोद शर्मा जी थे स्वर्गीय, अब नहीं रह गए, उनके नेतृत्व में शहर के लोगों को बुलाया गया था। तो यहाँ भोजन की व्यवस्था लंच पैकेट वगैरह की गांव गिराव के लोगों ने की थी। अयोध्या में कर्फ्यू था तो बगल के जो ग्रामीण एरिया थे, कुढ़ा केशवपुर और सराय राशि, वो ठाकुरों के बड़े गांव हैं, ये कुढ़ा केशवपुर पंडितों के गांव हैं। तो इन गांव में सब लोगों ने बड़ा सहयोग किया, दर्शन नगर के व्यापारियों ने। अब दस हज़ार लोगों के भोजन लंच पैकेट से तो चलते ना काम, तो कुछ तो लंच पैकेट, बाकी खिचड़ी वगैरह बनकर आई, लोगों ने खाया पिया। रात में मुझे बिच्छू ने डंक मार दिया साहब, गन्ने के खेत में। अब वहाँ सरकार से छिपके रहना है प्रशासन से, ऐसी जगह मार दिया कि मैं वो दिखा भी नहीं सकता था, कोई डॉक्टर भी नहीं, क्या करें। तब हनुमान जी से हमने प्रार्थना की, प्रभु काम तो आपका कर रहा हूँ ना, कोई त्रुटि रह गई होगी, चूक हो गई होगी, क्षमा करिए, इस दर्द को मिटाइए, मैं उठ बैठ नहीं पा रहा हूँ। एक पंद्रह मिनट बाद दर्द
एक तो पहले से ही संघर्ष चल रहा है, एक संघर्ष और,
और जुड़ गया। तो खैर कृपा हो गई, भगवान की बड़ी कृपा हुई कि आराम मिल गया। दर्द तो था, पर बड़ा दर्द था कि ढांचे को तोड़ना है, सिर दर्द था वो, तो हाँ इसलिए वो काम नहीं आया।
इसलिए वो दर्द कहीं काम नहीं आया, बिच्छू का दर्द काम नहीं आया।
सुबह हम लोग वहाँ से नौ बजे निकले भारी संख्या में, और ढांचे पर सब एरियर बैरियर के लोगों खदेड़ते पदेड़ते हम लोग पहुंच गए वहाँ। लेकिन अफसोस ये हुआ कि ढांचे पर चढ़े तो, लेकिन भगवा ध्वज फहराना ये हमारा विषय नहीं था। हम वो कोई राजनीतिज्ञ नहीं थे वो अंगूठा दिखा दें, हमें तो ढांचा तोड़ना था। बड़ा दुख हुआ ढांचे पर चढ़ने के बाद हम लोगों ने कमल दल वगैरह तो तोड़ दिया, साधु के चिमटे से, तलवारें थी उनसे तोड़ दिया, लेकिन ढांचा तो इससे गिर नहीं सकता था। बड़ा अफसोस हुआ, इस बीच नीचे गोलियां चलने लगी, बड़ा बवाल हुआ। हम लोग उतर आए, बड़ी ग्लानि मन में थी। और दो दिन बाद दो नवंबर की घटना हुई जिसमें हमको चार चार गोलियां लगी, हमारे साथी सब मारे गए, भाई साहब ही हमको उठा के लाए थे। फिर आ, उसके बाद वो महाराज जी हमको मिले। जब मैं ठीक हुआ तो महाराज जी इसी घाट पर हमको फिर मिले।
उन्होंने कहा, बेटा इस तरह से ढांचा ढाया नहीं जा सकता है जिस तरह तुम लोग कर रहे हो, इसके लिए पाँच हज़ार लोगों को तैयार करो। और अयोध्या राम जन्मभूमि के सत्रह कोण हैं और उन कोणों में एक पूरी टीम आपकी रहे, चार चार सौ, तीन तीन सौ, ढाई ढाई सौ लोग हों। इसके लिए आप कुबेर टीले पर चढ़कर देखिए तो आपको सब कोण दिखाई पड़ेंगे। कुबेर टीले टीले पर जाया करो। एक दिन तो वो लेके गए, बाद में वहाँ जग्गू चपरासी था, शायद वो वन विभाग का था जिसका भी रहा हो।
क्या होता था कुबेर टूले पे?
कुबेर टीला राम जन्मभूमि से सौ मीटर पर है, इतना ही होगा लगभग। तो मैं वहाँ बैठकर डेली हम लोग देखते थे कि कहाँ कहाँ से काम लगेगा इस पर, तो वहाँ सीखा गया, अवलोकन पूरी तरह पूर्ण हो गया।
अवलोकन करना था।
और फिर पाँच हजार लोगों की वो फौज बनाई गई जो अंगूठा से या खून निकाल कर हस्ताक्षर करते कि क्या आप, फार्म था एक, उसमें लिखा था कि आप राम मंदिर बनाना चाहते हैं, अयोध्या में राम मंदिर बनाना चाहते हैं, यदि हाँ तो बाबरी मस्जिद ढानी पड़ेगी, यदि हाँ तो आपके प्राण भी जा सकते हैं, यदि हाँ तो आप तो ही आप अंगूठा या हस्ताक्षर अपने रक्त से करें। तो इस अभियान में हम लोग लग गए रात दिन। इस रात में जब लोग घरों में बैठे रहते थे तो हम लोग गांव-गांव में जा कर के और लोगों को जगाते, तो वहाँ सम्मान और तिरस्कार दोनों मिला। पुरस्कार के साथ तिरस्कार भी जुड़ा होता है। बहुत सम्मान मिला, लोग अर्थ से भी सहयोग करते थे, उत्साहवर्धन करते थे, कुछ लोग झिड़क भी देते थे, पर हम लोगों ने बेशर्मी ठान रखी थी, ढांचा तोड़ना है तो सब सुनना पड़ेगा,
कि मन में सिर्फ एक ही ख्याल कि ढांचा तोड़ना है।
तोड़ना है। इस तरह से डेढ़ साल में ये कार्यक्रम पूरा हो गया। अब तोड़ेंगे कैसे, ये समस्या खड़ी हो गई। तो उसके लिए भी रास्ता बन गया। एक वहाँ से आए और हमें उन्होंने किसी से मिलवाया, तो उनसे एक हज़ार तलवारें, एक हज़ार त्रिशूल, एक हज़ार सब्बल मतलब बलचक, और एक हज़ार हथौड़े, एक हज़ार वो गैंती। तो जिन्होंने हमको ये सब भिजवाया उन्होंने हमसे पूछा ये तलवारें क्या करेंगे, ये हत्या हिंसा करनी है क्या? हम बोले, हमने कहा नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। अयोध्या में जब हम इस कार्यक्रम को करेंगे तो उस समय विश्व हिंदू परिषद ने घोषणा कर दी थी 6 दिसंबर को हम कार सेवा करेंगे। प्रायः ऐसे ही ड्रामा चलता रहता था, हर छः महीने, चार महीने, तीन महीने में। अब कार सेवा बालू से करेंगे, अब हाथ से करेंगे, अब झंडे से करेंगे, अब शिला पूजन करेंगे, चलता था। लोग उब चुके थे, हम लोग बहुत उब चुके थे। तो उनको हमने बताया कि जो कार सेवक आएंगे वो तलवार से उनको नियंत्रण में किया जाएगा, मारा नहीं जाएगा। और त्रिशूल से ये जो अनाचारी मीडिया था उस समय, अनाचारी मीडिया इन द सेंस आपको मालूम है कौन, जो हिंदू उग्रवादी, हिंदू चरमपंथी, हिंदू गरमपंथी, हिंदू, हाँ left right left left right वाला मामला था।
लेफ्ट राइट जिसको अभी बोला था, लेफ्ट राइट विंग
तो ये था कि इनके सब कैमरे तोड़ देने हैं। अगर कैमरे के बाद भी कोशिश को, कुछ और कोशिश करते हैं तो हाथ भी तोड़ दिया जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो लेकिन राम कार सेवा होनी चाहिए और कंक्रीट योजना के तहत अब काम होगा। तो इस तरह सत्रह टीम बनाई गई और महाराज जी ने ही उसका सब, उन्होंने ही नक्शा बनाया था कैसे कैसे करना है। इस मामले में देवराम दास वेदांती, महंत देवराम दास वेदांती, उनका बड़ा सहयोग था। जब पाँच दिसंबर को पूरे प्रदेश से यह कार सेवक आए, जिसमें एक हज़ार लगभग महिलाएं थीं, उनका नेतृत्व महिलाओं का सावित्री पाठक, मंजू सिंह, अनीता सिंह, ये कमलेश शुक्ला, ये सब थी। तो उनको अलग रख दिया गया और जो पुरुष थे वो हम लोग एक जगह वेदांती आश्रम में रहे। रात में हम लोग सब इकट्ठा हुए तो सब एक दूसरे के गले मिले कि साहब कल इनमें से कौन राम प्रसाद बिस्मिल होगा, कौन रोशन सिंह होगा, कौन चंद्रशेखर आज़ाद होगा। तो आपस में पहले खूब हंसी मजाक हुआ। लोगों ने कहा भैया आप चंद्रशेखर आज़ाद ही रहेंगे, आज़ाद ही रहे थे, आज़ाद ही रहेंगे, पर हम लोग सब मार दिए जाएंगे। मैंने कहा हम सबको मरा देखकर हमें खुशी होगी क्या? अरे मैं भी ढांचे को तोड़ते हुए मरूंगा, अभिमन्यु अकेला थोड़ी जाएगा, सबको लेके जाएगा, कोई बात नहीं है, तोड़ेंगे। रामधुन हुई रात में भाजपा के एक बहुत बड़े नेता थे, वो भी मिलने आए, संघ के एक बड़े नेता आए, उन्होंने भी बड़ा कहा बहुत शांत रहिएगा, इस पर चर्चा नहीं। लेकिन बाल मन था तो शीतला सिंह संपादक थे, एक जनमोर्चा अखबार यहाँ है, था है, उनको मैंने बता दिया कि कल चाचा जी हम कल ढांचे को ढा देंगे। तो उन्होंने वो हाँ, मुंह से निकल गया अकस्मात प्रेम परवश होने के कारण।
वायरल कर दिया आपने बात।
हालांकि वो लेफ्ट थे और मैं राइट था, लेकिन पिताजी के मित्र थे, इसलिए उन बरबस मुंह से निकल गया।
अच्छा,
तो उन्होंने टेप कर लिया। बाद में उन्होंने मेरे खिलाफ गवाही भी दी, पर क्या है उनका अपना मत था।
अच्छा,
उन्होंने डीएम को फ़ोन करके बताया भी कि ढांचा बचाया नहीं जा सकता। जिस आदमी ने मुझसे बताया बड़ा कंक्रीट कार्य योजना वाला व्यक्ति है, बड़ा रणनीतिकार है, लेकिन डीएम रविन्द्रनाथ श्रीवास्तव थे, उनको उन्होंने कहा ये लेफ्ट राइट का झगड़ा है।
आई कोई बात।
हम लोग बहुत गोपनीय ढंग से इसको काम अंजाम दे रहे थे, क्योंकि चोट खाए थे, मारे गए थे, गोलियां खाई थी, गन्ने खेत में, बालू की रेत में, इस सब में रहे हैं तो पीड़ा झेली थी। ऊपर से पुलिस ने परेशान कर रखा था, फर्जी मुकदमे लाद दिए थे दर्जनों। घर के लोग अलग कहा हो मंदिर बन गया, ढांचवा गिरा दिला, तो लोग ऐसा भी बोलते थे। ये भोजपुरी में हम लोग जिस वहाँ बस्ती, गोरखपुर, देवरिया, बलिया, बनारस जाते हैं तो लोग कहते हैं का हो बनौला मंदिरवा गिनर।
उत्साहवर्धन की जगह मजाक उड़ाया जा रहा है।
हाँ, मजाक भी उड़ाया गया, खूब उड़ाया गया।
तो ये योजना ये बन गई कि किसी को कुछ बताना नहीं, और सुबह हम लोग नौ बजे वहाँ से निकल पड़े वेदांती जी के आश्रम से। उस तलवारधारियों का अपना काम, सबका अपना अपना काम, महिलाएं पीछे रस्सा लेकर चल रही थी। अयोध्या के लोग मुझे सब पहले से जानते थे, उनको मालूम था ये जो आगे चल रहा है ये, ये कुछ करने वाला जुनूनी बंदा है। तो उस दौरान अयोध्या वासियों को पक्का हो गया कि आज कोई नहीं बचा सकता है। हम लोग ढांचे के पास पहुंचे और सब अपनी अपनी टीम में लग, अपने काम में लग गए। पांच लोगों के जिम्मे था, वो जनौरा बगल में गांव है, उन लोगों के जिम्मे था कि आप जब हम लोग मंच पर चढ़, ढांचे पर चढ़ने लगेंगे तो मंच पर जो भाषणवीर खड़े हैं, भाषण दे रहे हैं, मंदिर वहीं बनाएंगे, इस इनके तार काट देना है। तो उन उन लोगों के जिम्मे ये काम लगा था। तो साहसी लोग थे वो, वहाँ अपना खड़े थे कैंचा लिए। जैसे मौका मिला उन्होंने, जब हम लोग ढांचे पर चढ़ गए तो देर में काटा उन्होंने, तब तक आडवाणी जी वगैरह हम लोगों को ये कह चुके थे, विजय राजे सिंधिया वगैरह कह चुके थे कि ये ये अधर्मी लोग हैं, ये कारसेवक नहीं हैं, अराजक तत्व हैं, वितंडावादी हैं, सब क्या क्या अपना उनकी जो भाषा थी। पर इसी बीच माइक कट गया और फिर भाषण वीरों का भाषण समाप्त हो गया। उनको जूते चप्पल भी लोगों ने फेंके, अपमानित भी किया, सिंघल जी भी अपमानित।
भाषण के दौरान वहाँ अशोक सिंघल और उमा भारती जी मौजूद थी।
हाँ, दोनों मौजूद थे, दोनों भाषण वीर थे, दोनों का अपमान खूब लोगों ने किया, गालियाँ दी, अपमान किया। हालांकि हम लोग ये नहीं चाहते थे कि ये सब हो, लेकिन गुस्साई भीड़, हम लोग जानते थे जब हम लोग ढांचे पर चढ़ जाएंगे तो पब्लिक भी कुछ मानेगी नहीं इनकी, और इन नेताओं की नेतागिरी को स्वीकारेंगे नहीं। तो अब जो रस्सा था उसमें कांटे बनाए गए थे बड़े बड़े कि ढांचे के गुंबद पर वो जो लगा था वो रॉड, उस पर फंसे। तो उसके लिए ताकतवर इंसानों को तलाशा गया था। चार पांच लोग थे, उनमें से रविशंकर भैया उस समय एकदम नौजवान थे और सबसे शक्तिशाली व्यक्ति थे। ये दो लोगों को अपनी मुट्ठी पर यूं बिठा करके खड़ा कर देते थे, इतनी ताकत थी। ये थे दुर्गा पहलवान, एक वीरेंद्र सिंह हैं, ओम प्रकाश यादव जी थे, इससे पांच छह लोग बहुत शक्तिशाली लोग थे। चंद्र प्रकाश दुबे थे गोरखपुर के। तो इन लोगों ने रस्से को फेंका। और अच्छा हुआ क्या कि वो अयोध्या के एक महंत जी आजकल बहुत चर्चा में रहते हैं, उस समय भी ये पहलवान थे, तो ये लाठी लेकर खड़े थे, ए, कोई नहीं जाइबे उधर, वो बिहार की भाषा में अपना ललकारते थे, कोई जाएगा नहीं रहे। लेकिन जब तलवारें म्यान से बाहर आई तो बाबा जी भाग खड़े हुए।
कौन थे वो महंत?
<laughs> जाने दीजिए, मतलब छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, उनका नाम लेना उचित नहीं।
अरे बता दीजिए कौन थे वो महंत?
एडीएम रामलला उस समय उमेश तिवारी जी थे, मेरे उनके अच्छे संबंध थे। उन्होंने भी कहा संतोष क्या कर रहे हो? हमने कहा आज मेरे रास्ते में मेरे पिताजी भी आएंगे तो ये तलवार उनके लिए भी वही है, आप चले जाइए।
उनकी भी नहीं सुनूंगा।
नहीं माने तो खदेड़ लिया गया, वो भी भाग चले, कोई रुका नहीं। और हम लोगों ने अपना काम और नारा तय हुआ था, कोई जय श्री राम का नारा नहीं लगाएगा।
क्योंकि ढांचे पर चढ़ने के लिए एक इशारा था, अल्टीमेटम या चेतावनी या आगाह करना, सब एक दूसरे को इशारे में समझाना। हर हर महादेव, हर हर महादेव। दुर्गा पहलवान थे, बड़े शक्तिशाली व्यक्ति, उनकी आवाज़ बड़ी ज़बरदस्त थी, उनके जिम्मे था कि आप शुरू करोगे। तो ये ये नारे का जो था, ये ये भी महाराज जी ने ही सिग्नल था।
सिग्नल था एक।
जैसे ही नारा लगना शुरू हुआ चारों तरफ से, अच्छा माइक कटा नहीं था तो थोड़ा समय लग गया, पंद्रह मिनट लग गया, लेकिन इतनी तेज से सब चिल्लाने लगे कि जय श्री राम का नारा डाउन हो गया, हर हर महादेव, हर हर महादेव। फिर ढांचे पर सब लोग, हम लोग चढ़ गए। उसमें यह तय था कि गैंती वाले ऊपर जाएंगे, हथौड़े वाले ऊपर जाएंगे, हथौड़ गैंती वाले ऊपर वाले सिरे पर जाएंगे, हथौड़े वाले जो रेलिंग के ऊपर गुंबद जहाँ से शुरू होता है वहाँ जाएंगे, सब्बल वाले नीचे से काम करेंगे, तलवार वाले सबको डराएंगे और त्रिशूल वाले हाँ वो जो फ्लश चमकाते थे उनको संभालेंगे, और वो काटने वाले जो तार काटने वाले थे उनका अपना काम था।
उन्नीस सौ बयानवे में भाषण का दौर चल रहा था, राजनीति भी चरम पर थी और कार सेवकों ने ठान लिया था कि बाबरी मस्जिद को गिरा ही देंगे और वो बाबरी मस्जिद गिराने के लिए वो गुंबद के ऊपर चढ़ गए थे। आगे की क्या कहानी रही?
गुंबद पर चढ़ गए तो एक चढ़े, दो चढ़े, जैसे इन्होंने एक रस्सा जब फेंका तो सबसे पहले वो पितामह भीष्म, हम लोग उनको पितामह कहते थे, असल नाम भीष्म पितामह त्रिपाठी, बड़े फुर्तीले थे, उनको नब्बे में गोली लग गई थी तो विकलांग हो गए थे, तो इसलिए वो गुस्से से भरे रहते थे। वो बड़ी बड़ी आंख लाल वाले, अरे बाप रे, उनको देख के डर लगता था, पर शक्ति बहुत थी उनके पास। तो वो अपने पाँव को उन्होंने ढाल बना लिया था और वो चढ़ते चले गए। फिर दुर्गा पहलवान जी, फिर बहुत सारे लोग, फिर तो हम लोग भी चढ़ ही गए, चढ़ गए तो अब वहाँ से नारा लगने लगा, हर हर महादेव, हर हर महादेव, ये इशारा था, हर हर महादेव, हर हर महादेव। तो चारों तरफ से फिर वो आवाज़, और जब कोई रोकने वाला हो तो आरएसएस के कार्यकर्ता थे, स्वयंसेवक थे। पहले तो बेचारे वो सीधे साधे लोग होते हैं, अपनी ड्यूटी कर रहे थे, सीटी बजा रहे थे, पे पे क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, लेकिन तलवारों के आगे और आ, घन तान लिया किसी ने, मार देंगे, चिथड़ा हो जाओ, तो पाँच किलो का घन देख के हर कोई अपनी जान बचा दे। तलवारें चमक रही थी, धार उसकी, सब भाग खड़े हुए, और वही लोग कार सेवा में भी शामिल हो गए। फिर भाई उनके भी मन में तो वही था,
फिर वही शामिल हो गए कार सेवा में भी।
वो भी शामिल हो गए कि मौका बढ़िया है, मार दो चौका।
अच्छा,
हाँ, वो भी शामिल हुए।
जो इच्छा मन में है उसको यहीं बहती गंगा में हाथ धो लिया जाए।
हाँ, वो देखिए, हाँ था तो उनके भी मन में, लेकिन बड़े नेताओं का पॉलिटिशियन ग्रुप्स जो था अलग अलग, हाँ, उनके प्रभाव से वो आतंकित थे, नौकरी जाने का खतरा था, लेकिन नौ, नौकरी चली गई अंत में, काम उन्होंने किया, मेहनत किया उनको, हाँ, उन्होंने इच्छा शक्ति का प्रभाव दिखलाया और वो भी जुट गए।
प्रभाव था उनका। इच्छा
और फिर ढांचा तोड़ा जाने लगा। उसमें फिर हम लोगों ने किसी की सुनी नहीं, कोई हमको गाली दे रहा हो ठीक है, हम जो कर रहे हैं वही ठीक है।
ढांचे को हम लोगों ने साढ़े चार घंटे में तोड़ डाला। हालांकि कालिदास थे हम लोग, ज्ञान से परिचित नहीं थे कि ये तोड़ने वाली, ये जो नीचे से तोड़ने वाली आइडिया थी ये गलत हो गई थी। सब्बल से नीचे की दीवारें काट दी गई तो भर भर भरा कर वो आ, मैं भी उसी में घायल हो गया था।
ऊपर, अच्छा,
मेरी सत्रह हड्डियां टूटी थी, मैं बाईस दिन कोमा में रहा अपनी मूर्खता के कारण कि सेनापति को तो
क्योंकि गुंबद पर आप चढ़े हुए थे और नीचे से तोड़ा जा रहा था।
काटा जा रहा था और मेरी ही योजना थी।
वो कहते हैं जिस डाल पे बैठे हैं उस डाल को काट रहे थे,
हाँ, वो मैं इसीलिए मैं कह रहा हूँ, मैं कालिदास था, ज्ञान का अनुभव, ज्ञान कम था, अनुभव की कमी थी, अन्यथा जुनून था, बस तोड़ना है।
जुनून था बस।
अब अच्छा ये भी सोच के गए थे कि मर ही तो जाएंगे पर ढांचवा नहीं बचना चाहिए। तो साढ़े तीन चार बजे, कितने बजे मैं घायल हो गया था भैया?
वही पाँच बजे, पाँच पाँच बज रहा था लगभग।
तो मैं घायल हो करके गुंबद के नीचे, अब जहाँ सबको मिलने का तय हुआ था, जब हम नहीं तो सेनापति गायब है, सेना <laughs> लोगों ने कहा कहाँ गए कहाँ गए, तो आए फिर से सब लौट कर। आप देखिए रस्से से गुंबद को खींचा जा रहा है, टूटे हुए गुंबद को जो नीचे, उसी के नीचे मैं था। तो जूता देखकर अंदाजा लगाया लोगों ने कि इसमें है कोई है इसमें, हाँ।
यहाँ पर है।
तो निकाला गया तो मुझे चेतन अवस्था मेरी थी नहीं। फिर उसके बाद क्या हुआ वो तो रविशंकर भैया ही बता सकते हैं।
रविशंकर जी, जैसा कि अब तक का बताया, घायल हुए, वहां तक आप साथ थे।
जी जी जी
घायल अवस्था के बाद जब वो बिल्कुल अनकॉन्शियस हो गए, उसके बाद की आगे की कहानी आपकी जुबानी।
जी। गुंबद गिरा, गुंबद के नीचे ये, क्योंकि हम लोगों को एक निश्चित जगह मिलना था सब लोगों को, वहाँ पहुँचने के बाद फिर ये देखा गया कि नहीं, हाँ संतोष दुबे जी यहाँ उपलब्ध नहीं हैं। तो ये हुआ कि अभी आ जाएंगे, दस मिनट इंतज़ार किया गया। फिर अचानक अनहोनी की शंका हुई सबको, कहीं ऐसा तो नहीं कि चोट लग गई हो या किसी भी तरह की कोई बात हुई हो।
तब तक गुंबद पूरा गिर चुका था।
जी हाँ, गुंबद गिर चुका था, सब कुछ एकदम ख़त्म, कुछ था नहीं वहाँ। जो बड़े बड़े टुकड़े थे वही बचे हुए थे, बाकी छोटे टुकड़े यहाँ तक कि रेलिंग वगैरह सब गायब हो चुके थे। जब गए सब लोग, हम लोग वहाँ, तो एक बड़ा टुकड़ा गुंबद का जिस पर ये चढ़े हुए थे, जिस पर हमने रस्सा फेंका हुआ था, वो बड़ा टुकड़ा पूरा गुंबद का इनके ऊपर था, इनका जूता था, जूता दिख रहा था इनका। मेरी निगाह गई, हमने कहा तो संतोष जी का जूता है। उसके बाद जब उसको हटाया गया, हम लोग आठ दस लोग मिल करके जब उसको हटाए, बड़े बहुत काफ़ी बड़ा टुकड़ा था वो, तो बेहोश पड़े हुए थे वो। इनको लादा गया, उठा करके ले गया गया। ले जाने के बाद फिर यहाँ ले आए, पहले श्री राम अस्पताल ले गए, तो पता चला कि नहीं कि अब तो कुछ है नहीं, ले जाइए इनको।
अच्छा, डॉक्टरों ने मना कर दिया।
हाँ, तो हमने कहा रेफ़र कीजिए इनको। रेफ़र किया इन्होंने, हम जिला जिले पे ले आए, तो वहाँ भी पता चला कि नहीं कि हाँ बड़ा मुश्किल है, इनको रेफ़र कर दिया, रेफ़र कर दिया मेडिकल कॉलेज। वहाँ ले गए सब लोग, मेडिकल कॉलेज ले गए। वहाँ बाईस दिन ये थे, बेहोश थे, सारी हड्डी उड्डी टूट गई थी, पूरा प्लास्टर वगैरह बंधा हुआ था। हालांकि उम्मीद थी हम लोगों की कुछ नहीं होगा इनको, ये हम लोगों ने पहले ही ये सोच लिया था। जब इनको चार गोली लगी और चार गोली लगने के बाद भी ये आदमी जीवित रहा, तभी हमारे समझ में, हम लोगों के समझ में बात आ गई कि अब कुछ होना नहीं है इनको, ये हड्डी उड्डी टूटना कुछ मा-, मामूली बात है। ये अपना बाईस दिन के बाद, तेईस चौबीस दिन ये के बाद जो है ये वहाँ से आए मेडिकल कॉलेज से, ठीक रहे, यही सब हुआ फिर।
सत्रह हड्डियां टूटी, जैसा कि बताया उन्होंने कि सत्रह हड्डियां टूटी उस दौरान, उससे पहले चार गोलियां भी खाई।
जी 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 जी
उस दौरान एक प्रण था कि नहीं, बाबरी को बाबरी विध्वंस करना है, उस जुनून की वजह से इंसान जीवित रह गया।
जी जी जी
लेकिन एक उम्मीद होती है कि अब तो बाबरी विध्वंस भी हो चुका है, जो इच्छा थी, जिसके लिए जुनून था, जो छोटी सी उम्र से चले आ रहे थे एक प्रण लिए, वो प्रण भी पूरा हो गया था, भाई को दिया हुआ वचन भी पूरा हो गया था।
जी जी।
उसके बाद कितने दिन तक बीमार रहे संतोष जी?
लगभग डेढ़ दो महीने तो बीमार थे ही, दो महीने, दो महीने बीमार थे। और एक ये भूल रहे हैं, हमें याद है, एक प्रण इन्होंने और लिया था,
क्या था वो प्रण?
अब भैया को याद नहीं है लेकिन हम बताएं, इन्होंने लिया था ये प्रण कि जब तक ये मंदिर बन नहीं जाएगा तब तक मैं अपना घर नहीं बनवाऊंगा।
तो आपका घर नहीं है अभी तक?
आज नहीं है,
नहीं है लेकिन
हाँ,
टूटा फूटा घर है, वही पुराना वाला पुश्तैनी घर है, और हाँ सौ साल पहले वाला। और जबकि ये सक्षम है, सब कुछ ठीक है, लेकिन एक प्रण की वजह से कि जब तक ब-, अ, रामलला का घर नहीं बनेगा तब तक, उसके बाद मेरा, जब तक इनका घर नहीं बन जाएगा मेरा घर नहीं बनेगा, मैं अपना घर नहीं बनाऊंगा।
अब तो वो प्रण होता हुआ दिख रहा है पूरा, राम जन्मभूमि पर राम मंदिर बन रहा है।
जी
क्या आगे की रणनीति है अपने घर को लेकर?
हाँ, वो तीस जनवरी को हम लोग रामलला के दर्शन करने आएंगे, पैदल, नंगे पांव, सभी कारसेवकों के साथ। आपका भी आह्वान करूंगा, आप सभी आइए उस दिन, रहिए सब लोग, और रामकोट की परिक्रमा करके और रामलला को अपना मुंह दिखाएंगे। वचन दिया था, पूर्ण हो गया। अब अपना भी घर बनाएंगे। प्रभु आपका तो बन गया, अब आपके बेटे का भी बन जाएगा।
अब अपनी बात बात करें तो आपने रामलला को देखा जब वो ताले में बंद थे, तब एक प्रण लिया।
तो ये जी हाँ,
फिर आप जब दोबारा गए महंत के कहने पर वहां पर दर्शन करने, तब आपने अपने आंसुओं के साथ एक और प्रण लिया कि तभी बनेगा, और अब दर्शन करने जा रहे हैं।
जी हाँ हम्म, जी। तो ये तीस जनवरी को चालीस साल पूरा हो जाएगा। जब मैंने ये प्रतिज्ञा की थी तो मैं सोलह साल का था। तीस जनवरी को चालीस साल पूरा हो जाएगा। तो अब मैं छप्पनवें साल में हूँ।
क्या उम्र है अब आपकी?
वैसे तो उत्साह तो अभी हमारा अट्ठाईस सत्ताईस साल है, ये मौका मिल जाए।
अभी भी युवा अवस्था वाला है,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सारे क्रियाकलाप, वो सारी बचकानी हरकतें अभी भी हैं, कालिदास वाली।
वैसे ही है। अभी तो हम लोग मथुरा और काशी के लिए पूरी तरह से तैयार हैं।
लड़ रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। और, और, और प्रार्थना यही है ईश्वर से कि अभी भी वही शक्ति, वही जो जुनून, वही जोश।
व्यायाम।
जो राम जन्मभूमि के लिए था वही मथुरा और काशी के लिए भी है।
जी हाँ, जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल, यही यही जुनून, वही जुनून आज भी है और आज भी हम लोग तैयार हैं।
तो वो जो संघर्ष था आज वो पूरा होता दिख रहा है। अयोध्या नगरी भी बदल रही है। उस दौरान की तस्वीरों की बात करें और आज की तस्वीरों की बात करें तो राम नगरी अयोध्या में क्या-क्या बदलाव हुए हैं?
नहीं, बदलाव तो हुए। अयोध्या में जैसे इन घाटों पर बैठे हम लोग, कच्चा घाट था, अच्छा काम हुआ। योगी जी तो बढ़िया काम कर रहे हैं। अयोध्या के बारे में उनकी सोच बड़ी सकारात्मक है। और एक बात बताएं, जिस मंदिर के पास हम लोग बैठे हैं, इस आंदोलन में जिन लोगों ने आरंभिक दौर में काम किया है, अभी वो महाराज जी हैं, परमहंस जी के बाद वही व्यक्ति थे।
जी।
अयोध्या में दो साधुओं ने बड़ा काम किया, परमहंस रामचंद्र दास जी और सिया किशोरी शरण जी हैं, अभी यहाँ के महंत हैं, सौ साल के हैं।
हम्म। हम्म।
तो इन लोगों ने बड़ा काम किया, वो गोला घाट इस मंदिर के महंत हैं। तो अयोध्या में बदलाव तो समय के साथ आया है, ऐसा नहीं है कि बदलाव नहीं आया, खूब बदलाव आया है। अयोध्या अच्छी हो रही है, लेकिन पौराणिक मंदिरों को तोड़कर अयोध्या अच्छी बन जाए, यहाँ के मठ मंदिरों को तोड़कर बन जाए, ये अच्छा नहीं हुआ। मस्जिदें नहीं टूटी यहाँ की, मस्जिदों को नहीं तोड़ा गया, मंदिरों को तोड़ दिया गया।
रीनिर्माण कराया जा रहा है फिर से।
अब ये मुझे लगता है ऐसा निर्माण न हो जिसमें मंदिर तोड़ दिए जाएं, आस्था तोड़ी जाती है। परंतु चलिए, हम रामलला के लिए सबको भी स्वीकार कर लेते हैं कि रामलला का भव्यतम मंदिर बन रहा है। हमारी खुशी इन शब्दों में है कि हमारे लिए प्रसन्नता एक बड़ा छोटा शब्द है, ये परमानंद है हमारे लिए, परम आनंद।
हम्म।
इसको यूं कह सकते हैं कि मोक्ष का शब्द जो है वो बहुत छोटा है, बरियाई शब्द है कि वो जबरदस्ती थोप देने वाला है। मेरे लिए परमानंद, ब्रह्मानंद, धर्मानंद, ईश्वरानंद है ये। पूरी अयोध्या में लोग किस बारे में खुशी मनाते हैं, किस तरह मानते हैं, उनका अपना विषय है। मैं दीप प्रज्वलन वाला व्यक्ति नहीं हूँ, कैंडल मार्च वाला। मेरा मन अपने तरीके से इस मामले को लेता है। मेरा मन कहता है कि मैंने जिस कारण पृथ्वी पर जन्म लिया, भगवान ने मुझे भेजा, मैं माता जानकी को अपना इष्ट मानता हूँ। अब मैं कोई बात कहना होता तो मेरी मम्मी है, मेरी माँ है, मेरी सबको मैं उनसे बोल देता हूँ, जो खूब झगड़े करता हूँ।
कह देते हैं,
और जब जब मैंने माता जानकी से जो कह दिया, जो वैसे तो मांगता नहीं हूँ, अपना क्या है, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा।
लड़ाई कर लेते हैं।
तो मैंने उनसे कामतानाथ की परिक्रमा कर रहा था चित्रकूट में, एक जगह सीता मैया मुझे दिख गई मंदिर में। मैं उनके चरणों में लेट गया। मैंने कहा, माँ, एक पुत्र होने के नाते मेरा धर्म भी है कि मैं आपसे मांगूं। तो वहाँ के जो पुजारी थे उन्होंने कहा, मांग ले बच्चा, जो मांगेगा जरूर पूर्ण हो जाएगा। तो हमने कहा, माँ अगर मुझ पर प्रसन्न हो, सच में तुम मुझे अपना पुत्र मानती हो और सच में तू मेरी माँ है, तो तू एक काम मेरा कर दे माँ, मेरा जीवन को धन्य कर दे।
ये जो बाबरी मस्जिद है इसको ढहाने की शक्ति दे दे और भव्य राम मंदिर बन जाए, बस इससे इसके अतिरिक्त मुझे कुछ नहीं चाहिए जीवन में। आप विश्वास कीजिए, मैंने परि, परिक्रमा की, चलाया। जिस होटल में हम लोग रुके थे, रात्रि में जैसे स्वप्न में माता सीता स्वयं आके कह रही हैं कि पुत्र तुम्हारा कल्याण हो, तुमने जो कहा वो अवश्य होगा और होकर रहेगा।
किस दौर की बात है ये?
ये मुझे लगता है इक्यानवे था और मैं, मेरा जो विश्वास है वो जागृत हो गया कि माता सीता का आशीर्वाद है, टूटेगा ढांचा, टूटेगा और मंदिर बनेगा, मेरे जीवन काल में बनेगा। उन्होंने कहा पुत्र तुम्हारे रास्ते में बहुत कंटकाकीर्ण तुम्हारा मार्ग होगा, पर हर समय हनुमान तुम्हारी सुरक्षा करेगा। और वो सब काम हुआ।
रोइए नहीं आप, अब आपका संघर्ष जो है वो पूरा हो गया है। राम जन्मभूमि पर राम मंदिर निर्माण भी हो रहा है, रामलला भी विराज विराजमान होने वाले हैं।
जी जी जी, हाँ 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 जी,
बात करें उस दौर की जब आप जानकी माता से लड़ाई कर रहे थे और उनसे बोल रहे थे कि राम मंदिर बन जाए, इतनी शक्ति दीजिए, वो शक्ति दी, उसी दौर में शायद आपको गोलियां भी लगी,
हाँ बस बस इतना ही। हाँ नहीं, उसके पहले लग चुकी थी नब्बे में।
उसके पहले लग चुकी थी
हाँ नब्बे में, नब्बे में गोलियां लग चुकी थी। और फिर उसके बाद उन्होंने ही कहा कि हनुमान का दर्शन करना, हनुमानगढ़ी जाकर।
स्वप्न में।
हाँ, तो मैं हनुमान जी के पास आया, मैं तो मैं लड्डू लेकर गया तो दे दिया पुजारी को, हनुमान जी के सामने हाथ जोड़े खड़े थे। इसी बीच एक लंगूर बंदर ने वो प्रसाद पुजारी के हाथ से भी छीन लिया और मुझे मिला नहीं, तो मैंने लिया भी नहीं। तब से आज तक मैंने कभी हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाया भी नहीं। हमने कहा आ, कि आपने ले लिया तो मेरा काम पूरा हो गया, अब तो कोई ज़रूरत है नहीं। फिर उसके बाद हनुमान जी की कृपा रही कि बहुत सारे दंश झेलने पड़े, पर कोई लगता था कि स्वयं भगवान बचा रहे हैं। इन आ, आ, बालू के रेत में सरजू मैया के किनारे चार चार दिन में सरजू जल पी करके और अमरूद खा के रहा हूँ। तो अयोध्या के ये स्वर्गद्वार मोहल्ला है, सीबीआई तलाशती रह जाती थी। हाँ, तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस जो खुफिया एजेंसियां हमको तलाशती रह जाती थी। कोई घोषणा होती थी तो पहले पुलिस मेरे पीछे लग जाती थी, जाने क्या उनको खतरा नजर आता था। तो मैं स्वर्गद्वार के किसी मंदिर में चला जाता, सभी हमको मानते जानते थे, लेकिन कभी-कभी परिस्थितियां विपरीत हो जाती थी। एक बार परमहंस जी ने घोषणा की थी शिलादान की, तो पुलिस ने घेर लिया हमको। तो जिसके साथ थे हमने उससे कहा तुम जाओ, ये लड़ाई हमारी है, तुम जाओ। निकल गए तो मैं माझा में चला आया। अब मैं माझा में दिक्कत मेरे लिए थी कि मैं जिधर से जा रहा था उधर से कौए काँव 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 वो अनाड़ी देखकर कि उसको जो मैं भागता हुआ जा रहा था।
हम्म।
तो पुलिस वालों को विश्वास हो गया कि इधर ही से गए हैं। लेकिन माझा में पुलिस वाले जाते न थे। उन दिनों माझा में अपराधियों का बोलबाला था, तो अमरूद की बाग थी। तो हम अपना वो नारा खोहा पार करते हुए सरजू जी के किनारे, अभी तो आप बंदे बैठे हैं, उन दिनों बंदा वंदा नहीं था, तो मैं एक मचान बना था, अमरूद को रखवाली करने के लिए बनाया जाता था, तो उसी मचान पे जा बैठा, ऊपर मैं बैठा। रात में सुबह बड़ेला सुअर होते हैं, सींग वाले जो मार देते हैं, नीचे वो लोग हैं, ऊपर मैं अपना, वो नीचे सो रहे हैं, मैं ऊपर आराम से बैठा हुआ हूँ।
हाँ।
तो ये भी दौर देखा, बहुत सारे संघर्ष के रास्ते चलने पड़े। पर अब ये प्रसन्नता है कि अयोध्या का विकास विषय नहीं है, रामलला का मंदिर विषय है, वो बढ़िया बन रहा है। अयोध्या को पौराणिक तर्ज पर जीवित रहने दिया जाए। अयोध्या में आप ज़्यादा विकास करेंगे तो अयोध्या की मरिमा, महिमा, गरिमा और इसकी जो मर्यादा है,
जिस आस्था के लिए, जिस विश्वास के लिए अयोध्या नगरी जानी जाती, धर्म के लिए, वो कहीं ना कहीं पीछे छूट जाएगा।
हाँ जी, हाँ, पीछे छूट रही है, छूट रही है। मंदिरों में केवल अब आ, रहने जगह, हर लगभग जो रोड पर मंदिर है वहाँ लिख दिया गया है होम स्टे, आपके ठहरने और खाने पीने का उत्तम प्रबंध है।
हम्म हम्म। जलपान, हाँ जी।
इन मंदिरों में पहले यूं ही लोगों को भोजन कराया जाता था और रहने के लिए स्थान दिए जाते थे।
अतिथि देवो भवा की जो
हाँ, वो वो अतिथि देवो भव की जगह अब अतिथि मालदार भव हो जाएगा ना, कि अगर आप धन वाले हैं तो आपका अयोध्या में स्वागत है। तो ये यहाँ कुछ गुजरात के वो लोग आ जा, आ, आ जा रहे हैं जो ज़मीन दस लाख की ज़मीन को बीस लाख में खरीद ले रहे हैं और घर घर होटल, हाँ, व्यापार का केंद्र बनाया जा रहा है।
व्यापार किया जा रहा है।
लेकिन ये व्यापार घृणित है। अयोध्या में, मथुरा में, काशी में, हरिद्वार में, प्रयाग में, उज्जैन में, नासिक में, इन सब जगहों पर अभी जरा इस सब चीज़ों से बचाया जाना चाहिए, क्योंकि जो श्रद्धालु आते हैं वो आपके होम स्टे वाले नहीं हैं, वो सिर पर गठरी रख के आते हैं। तो पाप की गठरी हटा करके अन्न की गठरी लाते हैं और यहाँ भी देते हैं, स्वयं पारण करते हैं। अब वो सब सिस्टम बदल रहा है, अब सिस्टम ऑफ पिस्टल हो रहा है, सिस्टम ऑफ मूवमेंट कहीं न कहीं लुप्त हो रहा है। तो जैसे अयोध्या में अब टेंट सिटी, वो मुस्लिम एक ठेकेदार है।
जी।
अब ये जरा सोचिए, यहाँ के आमंत्रित जो लोग हैं वो उसमें अब आ, सोनिया गांधी, जिन्होंने कहा कारसेवकों पर गोली चली तो अच्छा नहीं, नहीं, मैं आमंत्रण मिले हुए तो नहीं जाऊंगा, हमें तो तीस तारीख से पहले वहाँ जाना ही नहीं है।
आपको आमंत्रण मिला है?
मैं कभी नहीं गया, मैं रामलला को तभी जाऊंगा प्रणाम करने, मुंह दिखाने जाना है ना, तो नंगे पांव जाना है, भरत जी की तरह जाना है, तपस्वी की तरह जाना है, बिना आमंत्रण जाना है।
जी बिल्कुल, बिना आमंत्रण के जाना है।
किसी राज सत्ता का जो लोगों को झूठ बोलकर सता करके सत्ता पाती है, उसके इशारे पर हम नाचने वाली कठपुतलियां नहीं हैं। हम
राजनीति का सहारा तो आपने उस दौर में भी नहीं लिया जब बाबरी विध्वंस करना था।
नहीं लिया, नहीं लिया, नहीं लिया, कभी नहीं लिया। मुझे एक भारत के बड़े नेता ने, गृह मंत्री ने हमको अदालत में भाषण जो उन्होंने दिया था उल्टा सीधा और बयान भी दिया, जिन्ना महान और ये सब बोला था। मैंने उनके खिलाफ अदालत में कहा था कि इनके, इन्होंने, इन्हीं के कहने पर यह सारा काम हुआ। भाई इन्होंने नारे लगाए थे ना। अब भी जिसकी भुजान फड़की खून खौला सीने का, भारत माँ का लाल होगा होगा किसी कमीने का, राम काज में जो पिछड़ा है मर्द नहीं वो हिजड़ा, इन्होंने नारे लगाए थे। तो मैंने कहा कि हमारे लिए लखनऊ की अदालत, इनके लिए रायबरेली की अदालत नहीं चलेगा। हम अदालत में स्वीकार करेंगे हमने ढांचा तोड़ा है और फला आदमी के कहने पर तोड़ा है। अब मुझे रिझाने के लिए भारत सरकार के गृह राज्य मंत्री मेरे घर आए, बड़ा पैसा लेके आए। मैंने कभी देखा नहीं, बैंक में भी उतना रुपया नहीं रहता है जितना लेके आए थे। अब वो रविशंकर भैया जानते हैं, ये बताएं कितना लेके आए थे। मुझे कैबिनेट मंत्री बना रहे थे 2003 में, पर मैंने सब ठुकरा दिया।
कई लालच दिए राजनीति में आने के, कई लालच दिए।
हाँ, ऐलान दिया। हाँ जी।
बात करी जाए तो उन्नीस सौ बयानवे में जो हुआ वो संघर्ष था, बाबरी मस्जिद आपने ढा दी, उसके बाद का जो संवैधानिक था और कोर्ट कचहरी तपस्या करनी पड़ी, वो जरा सा बता दीजिए इसके बारे में।
अब उसमें मुकदमा लड़ना पड़ा, चार्जशीटेड हो गए। तो ये अट्ठाईस साल उनतीस साल मुकदमा लड़े। वकील हमारे अलग थे, विश्व हिंदू परिषद के वकील उनके खजाने से लड़ते थे, कारसेवकों के धन से, भारत के धन से, हिंदुओं के धन से। और मुझे उसी मुकदमे को, प्रोसेस सेम है, उस मुकदमे को हमें अपना व्यक्तिगत वकील करना पड़ा। पहले तो बसंत लाल गुप्ता गुप्ता जी थे, जनसंघ के विधायक थे, वकील थे। पहले उन्होंने एक साल वकालत करी हमारी, पर उनका निधन हो गया, वो चार आने नहीं लिए कभी। उनका बेटा आया, वो तो उसने वही काम शुरू किया। तो के के मिश्रा जी को मैंने अपना वकील बनाया। इतने दोनों उन्होंने ही लड़ाई लड़ी। पर अदालत में भी मैंने यही कहा कि मैंने ढांचा तोड़ा है, आपको जो सजा देनी हो साहब मुझे स्वीकार है, क्योंकि मैंने राम का कार्य किया है और स्वांता सुखाए अपने मन की शांति के लिए किया है, तो कोई गुनाह नहीं किया। और इसमें इस पूरे मामले में जो बड़े संत हमको मिलते थे, उन्होंने भी यही हमसे कहा कि कभी झुकना नहीं, टूटना नहीं, लालच में मत आना, लेना नहीं कुछ, तुम तो राम के ना
महंत की बात आपने करी, अब वो कौन महंत थे उनके बारे में जान,
महंत नहीं थे, वो संत थे। अब वो कौन थे मैं आज तक नहीं जान पाया।
फिर दोबारा मुलाकात हुई उनसे?
हाँ, मिले वो हमको ढांचा ढहने के बाद फैसला आने वाले दिन, दूसरे दिन 10 नवंबर को हमको मिले, 2019, हाँ, 10 नवंबर को हमें सरयू तट पर मिले। मैंने कहा गुरुदेव मुझे आदेश, बोले अब तुम्हारे जीवन में मैंने जो वचन दिया था वो पूर्ण हो गया, अब मंदिर बनने जा रहा है, अब जब तुम्हारी आयु 60 वर्ष की हो जाएगी तब मैं तुम्हें मिलूंगा, तब तक तुम अपने जो गृहस्थ कार्य हैं पूर्ण कर लो, फिर मैं जो बताऊंगा वो करना।
तो अब वो प्रण पूरा करना है जो रवि शंकर जी ने बताया कि आपने एक और प्रण लिया था कि घर बनवाएंगे, तो घर बनवाएंगे रामलला के दर्शन के बाद।
अब घर बनवाना है, हाँ घर बनवाना। हाँ, रामलला जी के दर्शन के बाद 30 जनवरी के बाद अपने घर के निर्माण की तैयारी है हमारी, कराएंगे।
22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होगी, आप क्या तैयारियों में लगे हुए हैं?
ये तो बड़ी अच्छी बात है, प्राण हम लोगों को निमंत्रण नहीं मिला, इससे इसका हम हमले हमें कोई खेद नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हम लोगों की जो इच्छा थी वो पूर्ण हो गई। संतुष्टि इस बात की है कि मंदिर बन रहा है। और मोदी जी को बहुत बहुत साधुवाद कि उन्होंने जो है दो चीज़ उन्होंने बहुत बढ़िया किया है, एक धारा 370 का खात्मा, दूसरा राम मंदिर का निर्माण। हालांकि वो अदालत से हुआ है, लेकिन फिर भी जो है कुछ न कुछ तो ये इनका है, श्रेय जाता है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि हम लोगों के सामने ही सब कुछ हो रहा है। और ये भी एक गौर करने वाली बात है कि अगर हम लोग मंदिर मस्जिद न गिराते तो आज शायद ये मंदिर का निर्माण न होता।
क्रेडिट तो आप लोगों को सबसे पहला जाना चाहिए था।
ज़रूर ज़रूर, लेकिन इसको तो हाईजैक कर लिया गया।
हाईजैक कर लिया गया, जैसा कि बताया है। हमारे साथ संतोष दुबे जी मौजूद थे, जो उस दौरान 1992 में उन्होंने बाबरी विध्वंस में सबसे बड़ा योगदान उन्हीं का रहा। उन्होंने ही सभी लोगों को एकजुट किया और उसको अंजाम दिया। बाबरी विध्वंस हुआ, संवैधानिक लड़ाई लड़ी, कड़ी तपस्या के बाद, कड़े बलिदानों के बाद आज वो दिन आ रहा है जब रामलला राम जन्मभूमि में राम मंदिर निर्माण के अंदर विराजमान होने वाले हैं, उनकी प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। उस दिन को लेकर तो काफ़ी खुश है, प्रसन्नता है। उन्होंने कहा बहुत छोटा शब्द है प्रसन्नता, बहुत परमानंद, सुख, उनको काफ़ी सुख है, बहुत सारी चीज़ें हैं, उस चीज़ को वो दर्शा नहीं सकते हैं लोगों को। लेकिन अगर बात करी जाए तो उनका कहना है कि अयोध्या नगरी की तस्वीरें ज़रूर बदल रही हैं, विकास हो रहा है, लेकिन इस विकास के पीछे जो धर्म नगरी कहा जाता है वो कहीं ना कहीं पीछे छूटती जा रही है, आस्था जो है वो विकास के नीचे दबती जा रही है। तो ये थी कहानी, यह हम हमने आपको दिखाए वो कार सेवक, उन कार सेवकों से मिलाया जो उस दौरान उन्होंने संघर्ष लड़ा, गोलियां खाई, अपनी हड्डियां तोड़वाई और आज उन्हीं का ये संघर्ष है कि राम जन्मभूमि पर राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट आशीष सिंह के साथ मैं रागिनी सिंह राठौर, Aaj Ki Khabar, अयोध्या।